नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग बताने जा रहा हूं। अपने इस प्रयोग में मैं आपको सीधा प्रयोग बताऊंगा कि सोना कैसे बनाना है, कौन सी सामग्री लेनी है और उस काल में सोना बनाने की विद्या कैसी थी और लोग जो है कैसे उस काल में सोना बड़े आसानी से बना लेते थे। पूरी जानकारी दूंगा अपने इस वीडियो में और आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा और बहुत ही जल्दी अपनी बात को मैं ख़त्म करूंगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग। तो अगर दोस्तों अगर आपने सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए ताकि आप सभी हमसे जुड़ जाएं और जब भी कोई वीडियो लेकर आएँ उसका संकेत मिल जाए और वीडियो को लाइक कर लीजिए सही प्रकार से। तो दोस्तों सोना बनाने के लिए प्राचीन काल में बहुत ही ज़्यादा लोग जो है आयुर्वेद का ज्ञान रखते थे और धातुओं का ज्ञान रखते थे, साथ ही साथ दूसरी सामग्रियों का ज्ञान रखते थे, जिससे उन्हें सोना बनाने में बहुत ही आसानी होती थी। लेकिन दोस्तों अगर इस युग में आज के आधुनिक समय में कोई अगर सोना बनाने का प्रयास करता है या फिर किसी से कहता है तो लोग उसका मजाक उड़ाते हैं कि कैसे पागल लोग हैं कि जो है वनस्पति से सोना बना रहे हैं, धातुओं से सोना बना रहे हैं। तो भैया ऐसा है कि धातुओं से सोना बनता था प्राचीन काल में, और तो और दोस्तों आधुनिक काल में भी कई लोग सोना बना रहे हैं और बना चुके हैं। तो दोस्तों ये था उन लोगों के लिए जवाब, ठीक है। तो दोस्तों अब हम आपको बताते हैं प्रयोग सोना बनाने का, कौन सी सामग्री लगनी है, किन बातों का ध्यान रखना है, जो कि बहुत ही आसान है। अगर दोस्तों आप लोगों में से कोई भी व्यक्ति अगर सफल हो जाता है तो दोस्तों इससे बढ़कर हमारे लिए खुशी की बात क्या होगी, क्योंकि दोस्तों यह एक शोध का, रिसर्च का विषय है कि औषधियों के माध्यम से किस प्रकार से सोना बनता है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग, जिसके माध्यम से कोई अगर सीख जाता है तो जितना चाहे उतना अपने मन के मुताबिक सोना बना सकता है, जिससे वो अपनी गरीबी, आर्थिक तंगी दूर कर सकता है। लेकिन दोस्तों इस प्रयोग को हर कोई आसानी से नहीं कर सकता, इसके लिए हर चीज़ का ज्ञान होना अति आवश्यक है। तो दोस्तों सोना बनाने के लिए कौन सी सामग्री लगनी है ध्यान से सुनिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप सोना बनाना सीखना चाहते हैं, अगर आप सोना बनाने की प्राचीन विद्या को और प्राचीन क्रिया को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो दोस्तों सोना बनाने की सामग्री इस प्रकार से है। आपको सबसे पहले यमक क्षार, नीला थोथा, कसीम, सरजी खार, सेंधा नमक, इन दोस्तों आपको क्या करना है कि इन पांचों को बराबर बराबर मात्रा में मिला करके पीस लीजिए। दोबारा से नाम बता देता हूँ।
यमक क्षार, नीला थोथा, कसीस और सरजी खार और सेंधा नमक, इन इन पांचों को मिला करके अच्छे से इनको कूट लीजिए। और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको नींबू के रस में इन्हें घोटना है लगातार कम से कम दो घंटे तक, ठीक है। और जब आप इन पांचों सामग्री को अच्छे से नींबू के रस में घोट लेंगे तो दोस्तों फिर आपको क्या करना है कि फिर इसमें पारा मिला दें, यानी कि इसमें पारा धातु मिला दें। और जब ये दोनों मिल जाएं तब दोस्तों आपको हरताल का पानी, जी हाँ दोस्तों, तब आपको हरताल का पानी थोड़ा थोड़ा डालकर इसको अग्नि में पकाना है। चार घंटे पकने के बाद वह पारा शुद्ध सोने में बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वह पारा शुद्ध सोने में तब्दील हो जाएगा, जिससे दोस्तों आपको लगेगा जैसे कोई अचानक से चमत्कार हो गया हो। दोस्तों यह एक रासायनिक क्रिया है। जी हाँ दोस्तों, यह एक रसायन शास्त्र का पार्ट है, रसायन शास्त्र का हिस्सा है। जो लोग समझ गए तो दोस्तों वो लोग मजाक नहीं उड़ाते हैं, क्योंकि दोस्तों रसायन शास्त्र में खोज करना और उस पर उस पर रिसर्च करना या फिर उस उसको दोस्तों साकार रूप में परिवर्तित करना अपने आप में बहुत ही मुश्किल कार्य है, लेकिन असंभव नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा कि जो वैज्ञानिक वर्ग है वो लगातार शोध रिसर्च करता रहता है, जिसके बाद उसको दोस्तों समय आने पर उसका फल अवश्य मिलता है, उसका परिणाम उसे अवश्य मिलता है। इसी प्रकार दोस्तों कोई भी मनुष्य अगर चाह ले कि उसे इन औषधियों के माध्यम से सोना बनाना है तो बनाना है, वो जरूर बना सकेगा अगर वो प्रयास करता है तो। दोस्तों हमारे चैनल का मेन मकसद है आपको जानकारी देना, ठीक है। और हमारी ये कतई जिम्मेदारी नहीं है कि आप अगर सोना बना पाते हैं तो ठीक है, अगर आप सोना नहीं बना पाते हैं तो भी ठीक है। ठीक है दोस्तों, कहने का अर्थ है दोस्तों आप जो भी क्रिया को करिएगा अपने जिम्मेदारी से करिएगा। इसमें दोस्तों हमारा सिर्फ एक ही कार्य है कि आपको जानकारी देना, आपको ज्ञान प्रदान करना, वो हम कर रहे हैं, ठीक है। और दोस्तों यह प्रयोग नागार्जुन की पुस्तक से लिया गया है, ठीक है। और नागार्जुन जी एक बहुत बड़े रसायन शास्त्र थे, एक बहुत बड़े आयुर्वेद के ज्ञाता थे, जिन्होंने रसायन शास्त्र के द्वारा इस प्रकार से अनेकों प्रकार के रसायन बनाए। जी हाँ दोस्तों, आपको सुनकर हैरानी होगी, सोना छोड़ो, सोना तो उनके लिए छोटी बात थी, सोना चांदी बनाना उनके लिए छोटी बात थी। वो जो है दोस्तों यहाँ तक कि जो जो हमारे नागार्जुन जी जो थे वो दोस्तों यहाँ तक कि लोहे से तांबा बना देते थे। जी हाँ, लोहे से तांबा बना देते थे और तांबा से अन्य धातु बना देते थे। ऐसे थे हमारे नागार्जुन जी। दोस्तों वह एक बहुत बड़े विद्वान, एक ऋषि थे। और दोस्तों वो इतने बड़े विद्वान थे कि दोस्तों वो औषधियों के माध्यम से ऐसे ऐसे रस का निर्माण करते थे कि मनुष्य अगर उसको गले में उस रस को गले में लेपन कर ले तो दोस्तों अगर उसके ऊपर तलवार चला दी जाए तो दोस्तों तलवार का घाव नहीं लगता था। ऐसे ऐसे रस का निर्माण करते थे हमारे नागार्जुन जी। लेकिन दोस्तों जो जो चीजें मैं बता रहा हूं, कई लोगों को कई लोगों को मजाक लग रहा होगा। दोस्तों क्या होता है ना कि जब किसी की मति भ्रष्ट हो जाती है, जी हाँ, जब किसी की मति भ्रष्ट हो जाती है, जिसकी जितनी क्षमता होती है सोचने की, वो वो अपंग वहीं तक ही सोच पाता है जो बुद्धि से अपंग होता है। तो दोस्तों मैं जो कि जिसकी बुद्धि विस्तारित होती है, जिसकी बुद्धि समावेशी होती है, वो लोग इस चीज को बहुत जल्दी समझ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको एक चीज बताता हूं कि जो नागार्जुन जी जो थे वो अमृत बनाने का प्रयास कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, लेकिन दोस्तों जब इंद्रदेव को इस बारे में पता चला तब इंद्रदेव ने जो है नागार्जुन जी से जो है इस क्रिया को जो रोक देने की अपील की थी, जिसका उल्लेख दोस्तों कई ग्रंथों में मिलता है। जी हाँ, साथ ही साथ दोस्तों नागार्जुन नागार्जुन जी जो थे उन्होंने एक ऐसा रसायन बनाया था जिसके सेवन से मनुष्य की आयु 500 साल से आगे तक रहती थी। जी हाँ दोस्तों, और वो ऐसे ऐसे रसायन का रसायन का निर्माण करते थे कि अगर उस रसायन का एक ढक्कन भी पी लीजिए जाए, जी हाँ दोस्तों, अगर उस रसायन का एक ढक्कन भी पी लिया जाए तो दोस्तों वो मनुष्य जो है बिना खाए पिए एक से दो महीना तक रह सकता था, यहाँ तक कि छह छह महीना तक भूखा रह सकता था। ऐसे ऐसे रसायन का निर्माण किया जा सकता था। लेकिन बहुत सारे जो उस काल की जो लोग थे इस विद्या को जानते थे, किंतु समय के अभाव में और लगातार इस भारत पर आक्रमण होते रहे और यहाँ के कई लोग इस विद्या को भूलते गए। फिर दोस्तों हमारे लोगों ने ही अपनी ही विद्या को गलत ठहराना साबित कर दिया, अपनी ही विद्या का जो है मजाक उड़ाना चालू कर दिया, जिस कारण दोस्तों इस विद्या को और भी नीचे ले जाया गया, जिससे कि इस विद्या का पूरी तरह से लोप होता दिख रहा है। लेकिन दोस्तों आज भी ये विद्या कहीं ना कहीं भारत के किसी ना किसी कोने पर अच्छे से फल फूल रही है। तो खैर दोस्तों, मेरा मकसद था आपको जानकारी देना, मैंने आपको जानकारी दे दी है, बाकी आपके ऊपर है, चाहे विश्वास करो चाहे ना करो। मेरा मकसद था आपको जानकारी देना। अगर आप इस, इसको करते हैं वो आपके ऊपर है, चाहे आपको लाभ मिले चाहे हानि मिले। मेरा मकसद था आपको जानकारी देना, अब आपके ऊपर है, विश्वास करो चाहे ना करो, ठीक है। अपनी तो भैया एक ही भावना है कि इस लोगों को जानकारी दी जाए ताकि लोगों को पता चले कि कभी ऐसा भी ज्ञान होता था। आपने वीडियो देखी, आप लोगों का बहुत बहुत हृदय से धन्यवाद करता हूं।